नमस्कार दोस्तों, आज एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आज का जो वीडियो है वो एबट कंपनी का बैक्ट्रीम डीएस जो सस्पेंशन होता है उसके ऊपर है और एंटी बैक्टीरियल एक्टिविटी होती है इसकी। इसमें जो कंटेन है, जो दवाई है वो ट्राईमिथोप्रिन और सल्फा मिथोएक्सोजोल, यानी ये दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है वो बच्चों में bacteria का जो इन्फेक्शन होता है जिसके कारण फेफड़ों में संक्रमण होता है, निमोनिया की कंडीशन हो जाती है, ब्रोंकाइटिस, अच्छा आंतों में संक्रमण हो सकता है और कान में यदि दर्द रहता है इन्फेक्शन के कारण, bacteria के संक्रमण के कारण, तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, दूषित जल पी लेने से भी कई बार bacteria का संक्रमण हो जाता है, तो उस कंडीशन में और यूरिन इन्फेक्शन यदि है बच्चों को तो उस कंडीशन में डॉक्टर की पसंद के बाद इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, उन्नीस रुपए की दवाई है, सिरप बहुत सस्ती है और जो bacteria की वृद्धि होती है, दो तरह के bacteria की वृद्धि होती है और तब इसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। एक है न्यूमोसिस्टिस जीरोबेसी और दूसरा bacteria जो है वो टेक्सोप्लाज्मा। तो इस तरह के नाम है bacteria के, वो वृद्धि करते हैं, संक्रमण फैलाते हैं और उस कंडीशन में बच्चों को तकलीफ होती है, तो उसके लिए ये सिरप का प्रयोग जो है वो किया जाता है। अच्छा, इस सिरप को डॉक्टर के निर्देशानुसार ढाई एम एल, पाँच एम एल, जो भी डॉक्टर डिसाइड करे सवेरे शाम लेने का होता है और लेते ही रिज़ल्ट अच्छा आता है। लेकिन जैसे ही आपको आराम हो जाए आपको दवाई बंद नहीं करना है। प्रॉपर जो भी तीन दिन, पाँच दिन या सात दिन डॉक्टर ने बताया है आपको, उस अनुसार इसका सेवन करना है। अच्छा, इसको लेने के बाद यदि उल्टी की स्थिति हो, उल्टी जैसा मन करे जिसको मतली कहते हैं, इस तरह की स्थिति हो, दस्त लगने लगे और त्वचा पर एलर्जी, खुजली या चकते जैसे होने लगे, तो समझिए कि इस सिरप का जो है वो साइड इफ़ेक्ट है। तो आप अपने डॉक्टर को तुरंत सूचित करें और दवाई लेना बंद कर दें। तो इस तरह से एबट कंपनी की ये दवाई बच्चों में bacteria के इन्फेक्शन में काफ़ी मददगार होती है और इसका इस्तेमाल करने पर जो भी तकलीफ़ हुई है bacteria के संक्रमण के कारण या पानी में दूषित जल पी लेने के कारण जो भी इन्फेक्शन की स्थिति हुई है उसको ठीक करने में इसका अमूल्य योगदान है। बहुत ही रिजल्टेड दवाई है और इसका सेवन बच्चे को करना चाहिए, बच्चों को करना चाहिए, लेकिन देखिए डॉक्टर की पसंद के बाद ही सेवन करेंगे तो अच्छा रहेगा। तो इसका रख रखाव में यही है कि फिर बच्चों की दवाई ज़रूर है, लेकिन बच्चों की पहुंच से आपको दूर रखना है। देखिए यहाँ पर हम और बता देते हैं, ये देखिए यहाँ पर एम आर पी उन्नीस रुपये के आसपास है और शेड्यूल ड्रग है, डॉक्टर की परमिशन की बिना। अच्छा, जब भी इसका इस्तेमाल करें आप तो इसको शेक वेल कर लेना, अच्छे से इसको हिला लें, शेक कर लें, क्योंकि सस्पेंशन है तो जो पार्टिकल है वो नीचे बैठ जाते हैं। तो प्रॉपर रिजल्ट यदि आपको चाहिए इस दवाई का तो आपको अच्छे से शेक वेल बिफोर यूज लिखा भी रहता है। और इस तरह से ये ढक्कन है, इसमें मापन भी है, पाँच एम एल या ढाई एम एल जो भी डॉक्टर ने सुझाया है उस हिसाब से आप अपने बच्चों को देंगे तो इसमें फ़ायदा होगा। तो एंटीबायोटिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन में उपयोगी Bactrim syrup के ऊपर ये वीडियो था। उम्मीद की ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।